मैंने कहा बीजेपी वाले हमको बुलाते ही नहीं हैं। मैंने कब कहा कि मैं उनके मंच से नहीं गाऊंगी? आप मंच लगाते हैं तो मुझे क्यों नहीं बुलाते हैं? इतनी क्षमता है कि आप बेरोजगारी के गीत सुन पाएंगे, और अगर है तो मुझे बुलाइए। भादो आषाढ़ चाहे जेठ के घाम केहू बूझे नहीं, भादो आषाढ़ चाहे जेठ के घाम केहू बूझे नहीं हो, बारहो महीना नहीं करे आराम केहू बूझे नहीं। अब वहनी खातिर हम का कही, महादेव वहनी के सद्बुद्धि दे, वहनी के पता चले कि समाज के कितना बड़ जिम्मेदारी बा वहनी के ऊपर, जेकरा संगे वहनी के छेड़छाड़ कर रहल बाड़े सन। कोई फलनवा की बेटी, ढिमकनवा की बेटी, लहंगा, रहर, ढोड़ी और दो चार शब्द हैं लहंगा चोली, इससे बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। मैं नहीं बोलना चाहती हूँ, ये बड़े ही गड़बड़ लोग हैं, इनके बारे में मैं कुछ भी बोलूँ तो मुझे लगेगा कि मेरा ही जुबान गंदा हो गया, तो मुझे माफ़ करिए, ऐसे लोगों के बारे में कोई टिक्का टिप्पणी नहीं। नहीं हक सरकार मांगिला, भीख नहीं हक सरकार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला।
नमस्कार, Bihar तक देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। देखिए, इस वक्त हमारे साथ लोक गायिका neha singh rathore है। हालांकि ये नाम की मोहताज नहीं है, क्योंकि इन्होंने ऐसे ऐसे गाने गाए हैं जो कि पूरे देश भर में चर्चित हैं। आपने गाने सुने होंगे पहले कि बिहार में काबा, फिर यूपी में काबा से आप ट्रेंड में आ गई थी पूरे देश में। आज आप पटना पहुंची हैं, उद्देश्य क्या है पटना पहुंचने का? सबसे पहले
नहीं, मैं तो आई थी एक इवेंट के लिए, मुझे बुलाया गया था और पटना में नहीं, जो कार्यक्रम था वो खगड़िया में था, तो मैं उस इवेंट के लिए ही आई थी।
खगड़िया में Congress की भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, आप भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुई थी। पहले भी आप Congress के भारत जोड़ो में यात्रा में शामिल हुई थी, जहां पे राहुल गांधी यात्रा कर रहे हैं, बिहार वाले में भी आई हैं, क्या कुछ खास रीजन?
नहीं नहीं, अ, सबसे पहली चीज़ कि मुझे, मैं हमेशा कहती हूँ कि मुझे हर जोड़ने वाली चीज़ पसंद है। दूसरी चीज़ रही बात, कई बार लोग, कई बार लोग नहीं, अभी इधर भी बड़ा आरोप भी मुझ पे लगा रहे हैं कि Congress की तरफ आपका झुकाव ज़्यादा है और ये सारी चीज़ें। मैं ये कह रही हूँ कि मंच किसी का भी हो, मंच कोई भी सजाए, चाहे वो बीजेपी मंच सजाए या Congress मंच सजाए, neha singh rathore जन की ही बात करेगी, मुद्दे की ही बात करेगी। अभी मैं यहाँ आई थी तो मैंने देखा बड़ा लोग एक ट्रोल भाव से कि देखो देखो ये तो कांग्रेसी है, भारत जोड़ो यात्रा के मंच से। मैंने कहा बीजेपी वाले हमको बुलाते ही नहीं हैं, मैंने कब कहा कि मैं उनके मंच से नहीं गाऊंगी? आप मंच लगाते हैं तो मुझे क्यों नहीं बुलाते हैं? इतनी क्षमता है कि आप बेरोजगारी के गीत सुन पाएंगे, और अगर है तो मुझे बुलाइए। तो मंच किसी का भी हो, मंच कोई भी सजाए, neha singh rathore बेरोजगारी के गीत गाएगी, महंगाई के गीत गाएगी, छात्र के हित के गीत गाएगी, किसान का पक्ष रखेगी, जो कि कल भी मैंने किया है। एक लाइन आप नहीं देखेंगे कि किसी फलाना भैया जिंदाबाद, ढिमकाना भैया जिंदाबाद कर रहे हैं। मैंने किसान के गीत गाए, मैंने मजदूरों के गीत गाए। तो
एक चीज़ और कि जिस तरीके से राहुल गांधी की यात्रा चल रही है, बिहार में भी कई यात्राएं चल रही है, प्रशांत किशोर जोड़ने की बात कर रहे हैं, वो यात्रा कर रहे हैं, नीतीश कुमार पूरे देश भर में विपक्ष को जोड़ने, आप उनके इस यात्रा में शामिल नहीं है, Congress में आए तो थोड़ा बहुत तो लाजमी होता है संदेह।
बिल्कुल बिल्कुल, तो आप, आपका सवाल उन लोगों से होना चाहिए कि neha singh rathore को क्यों नहीं बुलाए। बिना बुलाए आप अगर एक बात समझिए, आप भी यहाँ आए हैं, कहीं ना कहीं मैंने हाँ बोला है तभी आप आए हैं। अगर हम बोलते कि नहीं आपको नहीं आना है तो आप नहीं आते ना। तो मैं बिना बुलाए किसी के यहाँ कैसे पहुँच जाऊँ? मुझे हाँ जी, नहीं नहीं बुलाया मुझे प्रॉपर, मेरे पास उनका इनविटेशन है।
मतलब Congress आपको बुला रही है बार बार।
ऐसे थोड़ी मैं कूद जाऊंगी किसी की यात्रा में चल पड़ूंगी। उन्होंने मुझे बुलाया तो मैं गई। इनसे पूछिए कि ये क्यों नहीं बुलाते हैं। ये बुलाएंगे तो मुझे लगेगा कि हाँ यहाँ जाना चाहिए तो हम जरूर जाएंगे। मुझे लगेगा कि नहीं मुझे यहाँ नहीं जाना चाहिए तो मैं नहीं जाऊंगी। हाँ लेकिन हमें बुलाया गया था तो मैं गई थी। ऐसे थोड़ी मुंह उठा के कोई चला जाता है कहीं।
चलिए, लोगों के मन में जो संदेह उसको खत्म करते हैं। क्या पॉलिटिक्स ज्वाइन करेंगे आप?
नहीं, देखिए अगले दस साल तक मैं भोजपुरी के लिए काम करते हुए देखना चाहती हूँ खुद को। और मेरा है कि मैं, मेरा एक आंदोलन है, मैं आपके चैनल के भी माध्यम से बता दूँ, भोजपुरी बचाओ आंदोलन, जिसके तहत मैं भोजपुरी में फैली अश्लीलता को दूर करने के लिए भोजपुरी में साफ सुथरे गीत लिख रही हूँ, ताकि हमारी जो भोजपुरी है वो समृद्ध हो सके। बाकी पुराने पारंपरिक लोकगीतों को भी कहीं ना कहीं मैं जीवित करने की कोशिश कर रही हूँ, लगातार उसे गा करके, जो आज से तीस चालीस साल पहले गाए जाते थे। तो पॉलिटिक्स में आने जाने का कहीं दूर दूर तक कुछ नहीं है। मैं गीत लिखती हूँ, मैं गीत गाती हूँ और आगे भी यही है।
नेहा जी, भोजपुरी पे हम बातचीत करेंगे, लेकिन पहले एक सवाल लेंगे, क्या Congress ने आपको ये ऑफर किया पार्टी ज्वाइन करने को लेकर के? Congress की तरफ से ऐसा कुछ आया?
नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई पार्टी ऑफर नहीं की है ज्वाइन वगैरह को लेकर।
अगर Congress ऑफर करती है तो?
नहीं, अभी मेरे को कुछ भी नहीं करना है भाई। मेरे को कह तो रही हूँ कि अगला दस साल तक मैं अपने आप को भोजपुरी के लिए काम करते हुए देखना चाहती हूँ।
नहीं, कुछ लोगों के मन में संदेह है कि चौबीस में लोकसभा चुनाव है, पच्चीस में विधानसभा चुनाव है, क्या कहीं बिहार की राजनीति में neha singh rathore दिख सकती है?
तो मैं संदेह no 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 no, बिल्कुल नहीं, कहीं भी नहीं हूँ मैं भैया। मैं, मे, मेरे को लोक गायिका रहने दीजिए, इतना खींचातानी मत करिए। मैं गीत लिखती हूँ और गीत गाती हूँ।
चलिए, पॉलिटिक्स की बात हो गई, भोजपुरी पे भी आएंगे, उससे पहले चाहेंगे कि आप अपना एक गाना जो है वो हमारे दर्शकों को सुनाएं।
हम्म, एक गीत जो मैंने कल खगड़िया में भी सुनाया, किसान गीत सुनाया। और क्योंकि मैं देख रही हूँ यहाँ पे, मैं जब आ रही थी तो रास्ता में मैंने देखा खेती किसानी का काम करते हुए लोग मुझे दिखे, कोई खाद छींट रहा है, कोई जो है पाइप लेकर के खेतों में बिछा रहा है। भादो आषाढ़ चाहे जेठ के घाम केहू बूझे नहीं, भादो आषाढ़ चाहे जेठ के घाम केहू बूझे नहीं हो, हो महीना नहीं करे आराम केहू बूझे नहीं।
चलिए, अभी थोड़ी देर पहले आप भोजपुरी में अश्लीलता की बात कर रही थी, तो नेहा जी क्या लगता है कि ये जो ट्रेंड है जिसको हम लोग कह रहे हैं कि भोजपुरी में अश्लीलता पहले नहीं कहा जाता था, हालांकि था पहले भी, लेकिन इधर जो है ये सबसे ज़्यादा है, तो आखिर ये इस- ये शुरू कैसे हुआ और इसको ख़त्म कैसे किया जा सकता है?
नहीं, आपको भी पता है कि शुरू कैसे हुआ है और ख़त्म किया जाना आज के ज़माने में बड़ा मुश्किल हो गया, क्योंकि वो कैसेट का ज़माना नहीं रहा कि बाज़ार से आप कैसेट खरीदेंगे, सीडी में ऐसे लगाएंगे और ये सारी चीज़ें। अब हाथों हाथ फ़ोन है, जिसके पास करने को कुछ नहीं है उसके पास भी है ना फ़ोन ज़रूर रखता है, स्मार्टफोन उसके पास ज़रूर है। दूसरी चीज़, भोजपुरी में जो है अश्लीलता के सुधार पे लोग बात तो करते हैं कई, मैं तो उनकी भी बात कर रही हूँ जो अपने आप को बड़ा बुद्धिजीवी बनते हैं और वो हेडफोन लगा करके गाना सुन रहे होते हैं या शादी विवाहों में ऐसे ही गानों पे ठुमके लगा रहे होते हैं। शुरुआत कहीं ना कहीं जो है वो शुरुआत उस गाने से हुई थी। उस गाने से पहले भी गीत आए जो आज बड़े नापाक हो गए हैं, पार्टी वार्टी ज्वाइन करके लोग जो गाते थे पहले, तो हर लहंगा उठा दे रिमोट से गाते थे, डबल चोटी वाली हो तो के टांग ले जाए। मुझे कहने में शर्म आ रही है, आप स्माइल कर रहे हैं ना, मुझे एक्चुअली में थोड़ी सी शर्म भी आ रही है, इनके गंदे इतने लाइन होते हैं। खैर वो तो आज शुद्ध हो गए। मैं आप लोगों से भी सवाल करना चाहूँगी ज़रूर कि आप लोग उनके सामने जाके ये सवाल क्यों नहीं करते हैं?
नहीं, जब वो पटना आएंगे तो पूछेंगे, हम उनसे भी पूछेंगे।
आप पूछेंगे?
बिल्कुल पूछेंगे, अगर पटना आएंगे तो पूछेंगे।
नहीं, आप आप पटना आएंगे नहीं, जा करके उनके दरवाजे पे पूछिए कि आपने ऐसा क्यों किया, आपको हक किसने दिया इस तरह से भोजपुरी को बर्बाद करने का, है ना। तो ये तो आप लोगों की भी जिम्मेदारी बनती है। बाकी मैं तो सुधारने की कोशिश कर रही हूँ जी।
अभी के जो कलाकार हैं उन्होंने जो ट्रेंड ही बना दिया है, उनको पता है कि जब तक हम अगर इस तरीके के गाने नहीं गाएंगे तो हमें व्यूज़ नहीं मिलेंगे। वैसे कलाकारों के लिए दो शब्द क्या कहेंगे आप?
अब वहनी खातिर हम का कहीं, महादेव वहनी के सद्बुद्धि दे, उन्हीं के पता चले कि समाज के कितना बड़ जिम्मेदारी बा उन्हीं के ऊपर, जेकरा संगे उन्हीं के छेड़छाड़ कर रहल बाड़े सन। कोई फलनवा की बेटी, ढिमकनवा की बेटी, लहंगा, रहर, ढोड़ी और दो चार शब्द हैं लहंगा चोली, इससे बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। क्योंकि मैं एक स्त्री हूँ और मैं देख रही हूँ कि भोजपुरी में लड़कियाँ भी कहीं ना कहीं इन गंदे गीतों में शामिल हो रही हैं, तो बड़ा दुख लगता है मुझे। लगता है कहीं ना कहीं शिक्षा की भी कमी है, कहीं ना कहीं रोजगार की भी कमी है, है ना। हर आदमी को सिंगर बनना है इसलिए क्योंकि करने को कुछ भी नहीं है और किसी भी कीमत पे बनना है क्योंकि दो रोटी कमन, तो कहीं ना कहीं ये शिक्षा और रोजगार की कमी की वजह से भी ये सारी चीज़ें हैं। मैं उनसे यही कहना चाहूँगी कि देखो भैया, बिल्कुल कमाना चाहिए और कमाने की कोशिश सबको करनी चाहिए, लेकिन इस कीमत पे नहीं कि कुछ भी हो जाए, अपना सब कुछ बेच देंगे पैसा कमाएंगे, ये नहीं होना चाहिए। प्रयास करो, हम भी तो कर रहे हैं ना यार, हम भी कर रहे हैं, हम भी तो साफ सुथरे गीत गा रहे हैं ना। तो ऐसा तो नहीं है कि हम बड़का राजा बाबू के घर की बेटी हैं या राजा बाबू हो गए, हम भी स्ट्रगल कर रहे हैं। हमारे पास भी दो रास्ते हैं। पहला रास्ता ये कि मैं गंदा गीत गाऊं, हिट हो जाऊं जल्दी से। दूसरा रास्ता ये कि मैं अपने तरीके से काम करूं। तो मैं आज बहुत हिट नहीं हूं और ना मुझे बहुत हिट होने की तलब है। मैं अपने रास्ते से चल रही हूँ और मुझे कोई बहुत हो हल्ला मार ढिचुक ढिचुक का कोई शौक नहीं है और आगे भी नहीं है।
चलिए एक आखिरी सवाल आपसे लेंगे कि भोजपुरी इंडस्ट्री में जो अभी के दौर में सबसे बड़े दो कलाकार माने जाते हैं, कहे जाते हैं, एक खुद को अपने आप को पावर स्टार कहते हैं पवन सिंह और दूसरा सुपर स्टार कहते हैं। ऐसा देखा जा रहा है पिछले दो तीन सालों से कि हर छः महीने पे उन दोनों के बीच में विवाद होता है, दोनों लाइव आते हैं, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं और वो कहते हैं कि हमने भोजपुरी में ये लकीर खींचा, तो वो कहते हैं कि हमने ये खींचा। तो मतलब कहीं ना कहीं आपको लगता है कि इस कारण हमारी जो भोजपुरी इंडस्ट्री है वो बदनाम हो रही है क्योंकि कलाकार आपस में ही लड़ रहे हैं।
कहा तो मैंने ये ये लोग गैर जिम्मेदार लोग हैं, ये कहीं ना कहीं शिक्षा की कमी जो मैंने बताया, और क्यों नहीं, बिल्कुल हो रही है। एक तो पहले कहीं ना कहीं राष्ट्रीय स्तर पे गंदे गीतों को जिस तरह से इन लोगों ने प्रमोट किया है, इसके बाद तू तू मैं मैं जैसी चीज़ें, मैं इस पर एक्चुअली मैं बचना चाहती हूँ इन चीज़ों से। और मैं इस चीज़ को साफ साफ भी कह रही हूँ कि मैं नहीं बोलना चाहती हूँ, ये बड़े ही गड़बड़ लोग हैं, इनके बारे में मैं कुछ भी बोलूँ तो मुझे लगेगा कि मेरा ही जुबान गंदा हो गया, तो मुझे माफ़ करिए, ऐसे लोगों के बारे में कोई टिक्का टिप्पणी नहीं।
चलिए इस इंटरव्यू को अब खत्म करना चाहेंगे एक गाने के साथ, आपका कोई एक और दूसरा गाना।
अरे भीख नहीं हक सरकार मांगिला, भीख नाही हक सरकार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला।
चलिए तो अभी हमारे साथ neha singh rathore थी जो कि बेरोजगारों के लिए रोजगार मांगने पटना पहुंची थी। अभी तमाम इनसे बातचीत हुई, हमारे साथ बने रहे। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।